कभी-कभी हम एक ऐसे रिष्टे में फच जाते हैं, जो हमें emotionally और mentally ठका देता है। ये चाहे romantic रिष्टे हो, पती-पत्नी का रिष्टा, parents और बच्चों का, सास पहु का, दोस्ती का, हमारे boss या office co-workers का। ऐसे रिष्टे जो भारी पड़ते हैं, जिसमें दुख और घुटन जादा और खुशियां कम मिलती हैं, जो हमारी positivity खतम कर देते हैं, इनको हम toxic relationships कहते हैं। और आज मैं आप सबसे marital यानि पती-पती के toxic relationships के बारे में बात करूँगे। नमस्ते and welcome to fit तक, मैं हूँ देवियानी धीर, एक mental health counselor और mental health blogger। आज की विडियो में मैं आपको तीन चीज़े बताऊंगे। 1. Toxic relationships को पहचानना 2. Types of toxic people कौन होते हैं 3. Toxic relationships से हम कैसे धीर कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगे कि हम toxic relationships को पहचान कैसे सकते हैं। इसके लिए मैं आपको 10 points बताऊंगे। 1. जहां lack of respect हो, एक दूसरे की इज़त ना हो 2. Constant fighting, जिस रिष्टे में लगातार लडाई हो 3. Only societal or legal bonding, जिस रिष्टे की बुनियाद आपके लिए सिर्फ सामाजिक या कानूनी हो 4. A burden, जो रिष्टा एक बोज लगने लगे 5. Suffocation, जिस रिष्टे में घुटर महसूस हो 6. Trying to exit it, जिस रिष्टे को निभाने से ज़ादा उसके निकास के रास्ते आप धूनने लगे 7. Fear of communication, जिस रिष्टे में अपनी बात एहने से आप डरे क्योंकि दूसरे का reaction क्या होगा आप नहीं जानते 8. Existential crisis, जिस रिष्टे में आपको अपना वजूद होता हुआ दिखाई दे 9. Driven by ego, जिस रिष्टे में प्यार से जादा एहंकार राज करे 10. A broken self ego, जहां पे आपको आपका आत्म समान तूटता हुआ दिखे 10. अगर आपको अपनी शादी में ऐसा लगता है तो आप एक toxic marital relationship में है तो अब बात करते हैं 8 different types of toxic लोगों के बारे में, यह कैसे होते हैं और इनके कौन से behaviors इनको toxic बनाते हैं 10. The controllers or dominators, यह दूसरे की हर बात पे विरोध और हर इच्छा पे निरोध करते हैं दूसरे की नीचा दिखाते हैं और ऐसा महसूस कराते हैं कि उसका कोई वजूद ही नहीं है और यह constantly आपको emotionally और mentally manipulate करते रहते हैं 10. The fault-finding criticizers, इनको अच्छाई में भी बुराई दिखाई देती हैं और इनको खुश करना नामुम्किन होता है यह हर बात में नुक्स दूनते हैं और हर अच्छी चीज में भी बुराई दून सकते हैं 4. The Narcissists, इनको अपने अलावा और किसी की कदर नहीं होती यह attention के भूके होते हैं और attention प्राप्त करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं जब तक आप इनके ego को सरहा रहे हैं आप अच्छे हैं वरना इनकी नजरों में आप बेकार यह materialistic चीजों से ज्यादा और इनसानों से कम प्यार करते हैं 5. The Insecure Jealous, यह बे बुनियाद शक करते हैं और आप पर लालचन लगाते रहते हैं यह आपकी छोटी खुशियों पे रोक लगाते हैं जैसे आपका आपकी friends से मिलना, अपने परिवार वालों के साथ time spend करना या आपका opposite sex के किसी भी इनसान से बात करना इनको भारी पड़ता है और insecure या jealous बना सकता है 6. The blamers यह कभी भी खुद की गलती नहीं मानते और सारा इल्जाम दूसरे पर लगा देते हैं और आपको ऐसा यकीन दिलाते हैं कि यह खुद दूद के धुले हैं और आप अपरादी 7. The competitive यह कभी भी हारना नहीं चाहते और अगर हार जाते हैं तो पत्तमीजी या तंतरम्स पे उधर आते हैं 7. Even when they claim they love you and they would do anything for you, they see you only as competition rather than a partner or friend as the case may be 7. They don't want you to beat them at anything whether it is in the earning of money or a game लेकिन आपकी हार ही इनकी जीत होती है और अंदर ही अंदर ये बहुत खुश होते हैं क्योंकि आपकी हार इनके लिए एक मौका होता है फेक सहनुबुथी दिखाने का और आपका दिल फिर से जीत लेने का 8. The Liars कभी ना कभी हम सब जूट बोलते हैं पर कभी डर के मारे बोलते हैं, कभी अन्जाने में बोलते हैं कभी confusion में बोलते हैं पर ये जो toxic लोग होते हैं ये chronic pathological liars होते हैं यानि ये आम तोर पे कभी भी किसी भी situation में जूट ही बोलते हैं जब आप इनके जूट से confused और परिशान हो जाते हैं तो यह आपकी परिशानी में अपनी excitement ढूनते हैं अब बात करते हैं कि इन toxic relationships और लोगों से हम कैसे deal कर सकते हैं एक mental health counselor होने के नाते और एक भारत्य नारी होने के नाते मैं हमेशा ये मानती हूँ कि रिश्टे बनाने तो आसान होते हैं पर निभाने उतने ही मुश्किल खास कर शादी का रिश्टा हम कभी-कभी ऐसे रिश्टों में इतना उलज जाते हैं कि इनसे निकलना बहुत मुश्किल होता है और कभी-कभी नामुम्किन भी हो जाता है तोक्सिक इंसान के खिलाफ आपका सबसे बड़ा हत्यार है Emotional Questioning Ask them how they feel when they do this to you Question their facts, asking about proof and logic to their statements Saboot मंगिये या फिर, when they make personal attacks, respond with indifference जैसे आपको कोई फरक ही नहीं पड़ता This will give them zero fodder to react back at you Dousra, disarm them If reasoning doesn't work, give up the conversation to disarm them Unse behas karna ya apni safai dena vyaar thay Be boring to them by not showing that their attacks matter to you Give them zero importance But sometimes blow hot and blow cold to confuse them instead of succumbing Teesra, seek professional help ये सबसे जरूरी है एक counselor ढूंड़िये और उनके पास जाकर marital counseling लीजिए Together क्योंकि हमारा ये समझना बहुत जरूरी है कि toxic लोगों का व्यवहार किसी मानसिक परिस्थिती होने के कारण होता है इसी बच्चपन के unresolved issue की वज़े से जैसे शायद बच्चपन में उनको प्यार नहीं मिला या प्यार के नाम पे धिकार या rejection मिला या अपनी किसी खामी को या कमजोरी को छुपाते छुपाते ये इतने insecure बन जाते हैं कि दूसरे को दुख देना ही इनको त्रिप्त करता है इससे ही इनका हिसाब बराबर होता है और इनके जमीर को इंसाफ मिलता है ये अपनी frustrations और जिंदगी की disappointments अपने partners पर लाद देते हैं तो अगर आप एक toxic शादी से जूज रहे हैं प्लीज प्रोफेशनल हेल लीजिए तो इंप्रोव यॉर लाइफ और यॉर पार्टनर्स लाइफ